नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास moto g31 है या फिर जी सीरीज़ का कोई भी मॉडल है तो यहाँ पे आप data limit kaise hata सकते हैं या फिर data warning kaise hata सकते हैं। चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। इसके लिए आपका इंटरनेट का ऑन होना ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने इंटरनेट ऑन कर दिया है और इसके बाद आप चले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको data warning एंड लिमिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि data warning और लिमिट दोनों ऑन है आपका, तो इसको आप ऑफ़ कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे data warning बंद कर दूँगी पहले तो, और फिर data limit off कर दूँगी। तो यहाँ पे ना तो वार्निंग शो करेगा और ना ही data limit है, मतलब हट गया है यहाँ से। तो इस टाइप से आपको ऑफ़ कर लेना है। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।